नमस्कार, पेप्टिक टाइम अद्वर्देश समाचायाब में आपका स्वागत है, मैं हूँ शीवेंद शुकला अपने स्वाद और पॉश्टिक्ता के लिए जाना जाने वाला कड़कनाथ अब एक बार फिर से लोगों की मांग में शामिल होता दिखाएते रहा है दरसल इस कोरोना काल में इम्मुनिटी बढ़ाये जाने को जोड़ दिया जा रहा है और लोगों की धार्णा ये है कि कड़कनाथ खाने से इम्मुनिटी बढ़ती है और यही वज़े है कि अब कड़कनाथ की डिमाड एक बार फिर से बढ़ गई है अनलोकी प्रक्रिया शुरू होने के बाद कड़कनाथ के चूजों के लिए दो से धाई मेहनों की वेटिंग लग रही है वीते एक माह में 8000 से अधिक चूजे और करीब 1500 से अधिक मुर्गे मुर्गियों के बिक्री हो चुकी है गौर्टलब है कि जाबू अजिले की देशी ब्रीट कड़कनाथ का रंग काला होता है और इसका खून और मीट भी काला होता है इसका ये रंग इसके मीट में पोशक तत्यों की भरमार के चलते होता है कड़कनाद के मीट में प्रोटीन के अधिकता होती है यही नहीं लो फेट और भरपूर केल्शियम होने से नकेवल इसका स्वाध उंदा होदा है बलकि सेहत के लिए भी यह फायदे मंद होता है यही वज़े है कि अनलॉक की प्रक्रियाज शुरू होने के बाद कड़कनाद की मान मतेजी से इजाफा हुआ है एक तो इसमें प्रोटीन परसंट जादा होता है जोकि हमारे सरीर को चलाने के लिए सबसे अवश्यक है फेट परसंट इसमें कम है कोल्स्ट्रोल परसंट कम है आइरेन परसंट जादा है तो यह जो करेक्टर है यह इस मुर्गे को अब दूसरे जतने भी मांच भाने वाले लोग रहे लिए न वाल को अलग करते हैं और निश्यत ही आईरेन परसेंद जादा होने एंग्य क्रोटीन परसेंद जादा होने से हमारे सरीर की इम्मूनिटी बढ़ती है और ऐसे समय में जब कोरोना काल चल रहा है और तो इम्मूनिटी की सभी जगे बात की आ रही है तो निश्यती सभी लोगों ने इसको इसमें माना है और कई डोक्टर्स ने भी एडवाईज किया कि यह आप करकनात का मीट लेंगे तो जिसमें इससे इम्मूनिटी आपकी बढ पाज भी और हमारे सेंटर से भी लगातार विक्री एकदम बढ़ी है